मैं तुशार्ध हडिवाल, आज एक बहुत ही गंभीर विशय में बात करने आया हाल ही में जो दो रेप के सामने आये हैं, एक जो कत्वा में हुआ और दूसरा जो यूपी में दोनों बहुत ही दुखत किस्से हैं और हमें वह सोचने पे मजबूर करते हैं कि क्या सच में हमारा देश विकास की ओर बढ़ रहा है अपने इस दुख को मैं अपनी एक कविता के जरिये प्रस्तुत करने आया हूँ, मेरी कविता का शिशक है नारी प्रजा तंत्र चलाने वालो, अब प्रजा की देखो बारी है, इंसान अगर हो तुम भी तो, जननी तुम्हारी भी एक नारी है उस नादान की भी क्या गलती थी, पर जीवन उसका नश्ठ हुआ, सोचो मा जिसकी वो बेटी थी, उनको कितना कस्ठ हुआ कोई वस्तरों को है दोश देता, कोई गानों पे आरोप लगाता, राज दीती के गंदे रावन, किस हक से रेखा तू बनाता वो क्यूना जूमे मग्न होकर, वो क्यूना घूमे रातों में, क्योंकि तेरी नियत गंदी है, वो ना खेले बरसातों में जब कल्पना भी न हो सकती थी, तब कल्पना ने वह काम किया, धर्ती से लेकर आसमान तक भारत का देखो नाम किया इतिहास पलट कर देख ले मूरक, तेरा दिल भी थम जाएगा, क्या रानी लक्ष्मी इंदिरा जैसा, बेटा तेरा बन पाएगा फिर तुझको एहसास होगा, तु भी तो उनका आभारी है, पृत्वी के निर्मान की दाता, विस्त्रित्रूप से नारी है, धन्यवाद I would like to thank you all for watching this video and I would like to thank Neeraja Rora sir for giving me an opportunity to share my thoughts on this heinous crime, I hope we all improve and make this world a better place for women to live because this world has no existence without women, thank you.